हलो दोस्तों उत्तर प्रदेश के पीली भीस से बहुत ही हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है जहाँ पर एक प्रेमी जिसका नाम था हर चरन सींग जो की अपनी प्रेमका से मिलने के लिए उसके घर पर गया लेकिन वहाँ पर प्रेमका की परवारबाले पहले से ही तैयार बैटे या क्या था दोस्तों वहाँ प्रेमी जब प्रेमका के घर गया तो वहाँ पर उसे करंट लगा कर मौत के घाट उतार दिया और उसकी बोडी को एक गन्ने के खेत में फैंक दिया दोस्तो इस प्रकार से उस प्रेमी की बोड़ी गाउवालों को जब मिली तो दोस्तो पूरे गाउव में गुस्सा का माहुल बन गया पूरे गाउव में हडकम्ब मच गया प्रेमी के परवार बालों को यह पता चल गया कि हमारे बच्चे की मौत का कारड वह लड़की और उस यक्ति और यानि कुल चार लोगों के खिलाब सिकाट दर्ज करा दी जिसके तहत पुलिस वालों ने उस प्रेम का और उसकी मां को गरपतार करके जेल बेज दिया दोस्तो यह सच में हैरान कर देने बाली खबर है योगी यहाँ बात यहीं पर कतम नहीं होती लेकिन इस मामले में आकरकार क्या हुआ क्या बज़े थी पूरी जानकारी देने से पहले कहना चाहता हूँ कि पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राब बेल आकन को जरूद आग द दोस्तो यह गठना है 8 सेप्टमबर की आपको बताना चाहता हूँ कि मिली नियूज के मताबिक यह बताए जा रहा है की 8 सेप्टमबर को लड़की ने खुद कॉल किया था लड़के के लिए कि तुम यहाँ पर आ जाओ और वहां लड़का अपने दोस्तों के साथ गुरू द्वारा जाने के बहाने से वह लड़का उस प्रेमका के घर पर गया था तो पता नहीं उसके परबार वाले पहले से तैयार बैटे थे क्या था इस मामले की पूर रूप से जाच की जा रही है लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि लड़का जब घर गया तो उसे करंट ल एक नोजवान लड़का जिसकी कररं लगाकर उसे मौत के घाट उतार दिया, एस मामले में लोगों का कहना है कि लड़की और लड़का दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे अगर इस मामले में लड़के की गलती थी तो इस मामले में लड़की की भी बराबरी की गलती है तो आकिरकार उस लड़के के साथ ऐसा क्यों किया गया और भी कई तरीके थे समझाने के तरीके ते परवार वालों से बोलने के तरीके थे लेकिन ऐसा नहीं करना था इसलिए गाउवालों के अंदर गुस्सा का माहुल बन गया है और सभी गाउवाले उस प्रेमी लड़के के साथ हैं हर चरन सेंग के साथ हैं तो दोस्तों यह सबसे बड़ी हैरान कर देने वाली खबर है इस खबर को लेकर कोई भी नया अपडेट आएगा आपको बता दिया जाएगा जांदा से जांदा वीडियो को सेर कीजिए चलता है दोस्तों धन्यवाद